कभी आपने सोचा है कि कुछ बच्चे जुड़वा क्यों पैदा होता है? हालाँकि बर्थ ऑफ़ ट्विन काफ़ी रेयर होता है, लेकिन इसके पीछे का साइंस गजब है। चलो थ्री Animation से इसे समझते हैं। प्रेगनेंसी की शुरुआत एक स्पर्म द्वारा एक एग को इस तरह से फर्टिलाइज करने से होती है। लगभग एक सप्ताह में ये पूरा होकर यूट्रस में इम्प्लांट हो जाता है। यहाँ डेवलपमेंट के अलग अलग स्टेज से गुजर कर लगभग नौ महीने में इसकी डिलीवरी होती है। जनरली एक बार में एक ही बच्चा का जन्म होता है, लेकिन कई बार जुड़वा बच्चा का भी जन्म हो जाता है। ये जुड़वा बच्चा दो प्रकार का होता है। पहला मोनोजाइगोटिक यानी एक फर्टिलाइज एग इस प्रोग्रेस में हमेशा की तरह एक एग स्पर्म से फर्टिलाइज होता है, लेकिन ये फर्टिलाइज एग कुछ ही समय में अलग होकर दो एग में डिवाइड हो जाता है। अब ये डिवाइड एग यहाँ यूट्रस में दो बच्चे को फॉर्म करता है। इन बच्चों का जेंडर और फेस सेम होने से लोग डिफरेंस भी नहीं कर पाते हैं। दूसरा डाइजाइगोटिक ट्विन, ये तब होता है जब मदर में किसी वजह से दो एग रिलीज़ हो गए। अब दोनों एग अलग अलग स्पर्म से फर्टिलाइज होते हैं, क्योंकि ये दोनों बच्चे अलग अलग स्पर्म से फर्टिलाइज हुआ है, इसलिए दोनों का जेंडर अलग अलग हो सकता है।